तो वो हिंदू दोस मुझसे कहेंगा कि ये गनेश जो है वो हमारा भगवान है वो शिवा भगवान का बेटा है भगवान शिवा और ये उनके किताबों में लिखावा है कि गनेश भगवान शिवा भगवान का बेटा है और एक दिन जब भगवान शिवा अपने घर के भार उनकी बीवी पारवती अपने जिसम से मेल निकालती है और एक बेटा बनाती है और वो कहती है उस बेटे से के घर के चोकट पे खड़े रहो, घर के दरवादे के बार खड़े रो और किसी को भी घर में आने मत देना, मैं आराम फरमा रही हूं तो उसका बेटा घर के बार जाता है और दरवादे पे खड़े हो जाता है कुछ देर बाद भगवान शिवा वापिस अपने घर पे लोटते हैं और जब घर में दाकिर होने जाते हैं उस वक्त उनका बेटा उन्हें रोक देता है और कहता है आप इस घर में नहीं जा सकते हैं आप दाखिल नहीं हो सकते क्योंकि मेरी मा आराम फरमा रही है शिवा तेश में आके अपने बेटे के गरदन उना दाते हैं तो मैं कहूंगा मेरे हिंदू दोस्ते आपका भगवान अपने बेटे को नहीं पैचान सका कल जब मैं मुश्किल में रहूँगा तो मुझे कैसा पैचानेंगे और ये हिंदू दोस्त आप से कहेंगा आपको कहने की जरुवत ने और एक कहानी आगे बढ़ती है कि भगवान अपने बेटे का सर इतना दूर उड़ा डालते कि वापस नहीं लेकिया सकते तो लोगों से कहते कि पहले जानवर जो नस्दीक में आएंगा आपके उसके गरदन उड़ाओ और मेरे पास लेकियाओ तो पहला जानवर जो उनके सामने आता है वो हाती तो हाती की गरदन उड़ाते और शिवा के पास लेकिया आते और भगवान शिवा अपने बेटे के सुवे पर लगाता है और वुजूद में आता है गनपती एक लड़का जिसके सिर की जगा है हाती का सिर मैं कहूंगा अब इसको भगवान मांते मैं अदोस्त कहेंगा अरे जाने देना जाकिर ये तो कहानी है अरे लेकिन ये आपका भगवान है क्या अरे जाकिर जाने देना ये तो सिर्फ कहानी है मैं कहूंगा आप मुझे साबित करके दिखाओ कि गनेश भगवान है और मैं प्र और यह वो तासान है, हमें किसी भी गैर मुसल्मान के खुदा को गाली नहीं दे नाचे अल्ला ताला फर्माते हैं, पुरान मजीद में, सुरह अनाम में, सुरा नम्बर 6, आयत नम्बर 108 में आप, वो लोगों जिनकी वो पूजा करते हैं, जिन लोगों की वो अल्ला के इलावा पूजा करते हैं, उनको आप गाली मत दो जिन लोगों की वो पूजा करते हैं, अबादत करते हैं, अल्ला के इलावा, उन लोगों को आप गाली मत दो नहीं तो जहालत में वो लोग अल्ला सुभानाओ टाला को गाली देंगे तो हमें गैर मसलमानों के भगवान को गाली देना हराम है तो हमें कुछ नहीं कहना चाहे सिर्फ पूछना चाहे ये कोन है और वो हिंदू या वो गैर मुसल्मान अपने आप अपना काम करेंगा आपको उन्हें बुरा भरा नहीं कहना चाहिए इसलाम में इजादत नहीं है लेकिन ये तो पूछ सकते हैं कोन है ये आपका गनिश कोन है आपका भगवान कोन है मूँ तो खोलो हम मूँ खोलने से डरते है और मैं जिस शेर में से आ रहा हूँ बंबए आपको शायद पता होंगा उसकी फिसा कैसी है पर अल्हम्दुल्ल्ल्ह सुद्मा अल्हम्दुल्ल्ह ये गैर मुसल्मान मेरी और इज़त करते हैं ये गैर मुसल्मान जब मैं जाता हूँ दुकान में डिसकाउंट देते कुछ लोग फ्री भी देते अल्लह की बात करने से किस से डरना हक की बात करने से क्यों डरना